हेलो दोस्तों, One Study पे आप सभी का वेलकम है। आज मैं आपके लिए जीएस क्लासेस दे रहा हूं और हमारे पास आज जो है वो है आविष्कार और उनके आविष्कारक, यानी इन्वेंशंस और इन्वेंटर के बारे में यहाँ पर बताएंगे। और ये सभी क्वेश्चन आपके एसएससी एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो आप कोई भी एग्जाम दीजिए, इस क्लास को लगाइए और आप कोई भी एग्जाम दे सकते हैं। ठीक, हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे एसएससी दीजिए चाहे कोई और एग्जाम दीजिए, हर एक एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, और आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, सापेक्षिकता के सिद्धांत की खोज किसने की थी, यानी कि थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, इसकी खोज किसने की थी। पहला option Isaac Newton, next Albert Einstein, next Niels Bohr और नेक्स्ट है माइकल फराडे। तो जो सापेक्षिकता का सिद्धांत है इसका, इसकी खोज किसने की थी, तो वो थी अल्बर्ट आइंस्टीन ने किया था। इसकी खोज किसने की थी, Albert Einstein. Option number B यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये C G L C H S L 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अल्बर्ट आइंस्टीन ने एक भौतिक विज्ञानी थे, इन्होंने जो है सापेक्षता के सिद्धांत को दिया था। ठीक है, और इन्होंने द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण E बराबर एम सी स्क्वायर को भी बताया था। ठीक है, और इनको जो है 1921 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्रकाश वैद्युत प्रभाव की खोज के लिए दिया गया था। ठीक है, तो इन सभी बातों को आप लोग ध्यान रखें कि E बराबर एम सी स्क्वायर किसने दिया था, आइंस्टीन ने दिया था। प्रकाश वैद्युत प्रभाव और सापेक्षता सिद्धांत ये भी किसने दिया था, अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था। और अल्बर्ट आइंस्टीन को 1921 में भौतिकी का नोबेल मिला था। तो इन सभी पॉइंट को आप लोग लिखते हुए चलेंगे। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने, यहाँ पर किसने हवाई जहाज का आविष्कार किया था। ये, ये तो हर एग्जाम में पूछा जाता है, यहाँ पर केवल अभी लेटेस्ट लिखा हुआ है। ठीक है, बाकी भी बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है। तो यहाँ पर हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था, तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल, ऑरविले और विल्बर राइट। ठीक है, और दूसरा है आपका Augustus, Auguste and Louis Lumiere. ठीक है, और फोर्थ ऑप्शन है Louis Pasteur and Alexander Fleming. तो इसका आंसर क्या होगा, देखिए हवाई जहाज यानी कि एरोप्लेन का आविष्कार जो है वो किसने किया था, ऑरविले और विल्बर राइट ने किया था। इन दोनों लोगों के आपको नाम लिखना है, नाम याद रखना है। ठीक है, एक का नाम है ऑरविले राइट, एक का नाम है विल्बर राइट। कभी कभी राइट बंधु दे देता है, ठीक है, राइट ब्रदर्स दे देता है। तो ये दोनों लोगों के नाम होते हैं, दोनों लोग राइट हैं तो इसलिए राइट ब्रदर उनका नाम हो जाता है। ठीक है, तो दोनों लोगों का नाम भी याद रखना है, आप आपसे नाम भी पूछे जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, इसमें देख लीजिए यहाँ पर, तो इनका जो है दो अमेरिकी वैज्ञानिक थे, ऑरविले राइट और विल्बर राइट। इन्होंने मिलकर के हवाई जहाज यानी एरोप्लेन की खोज की थी और इसकी सफल उड़ान 17 दिसंबर 1903 को हुई थी। इसका नाम था राइट फ्लायर। ठीक है, इसका नाम क्या था, इन्हीं के नाम पे पड़ा है राइट फ्लायर। ठीक है, तो आप लोग इनको ध्यान रखें, राइट फ्लायर। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 है, सैमुअल कोल्ट के द्वारा किसका आविष्कार किया गया था। ठीक है, तो एम टी एस 2017 क्वेश्चन है, सैमुअल कोल्ट। तो revolver, refrigerator, safety razor, penicillin किसका खोज किया था, तो सैमुअल कोल्ट जो है इन्होंने रिवॉल्वर का आविष्कार किया था। किसका, रिवॉल्वर का। कोल्ट ने रिवॉल्वर का आविष्कार किया था। और <clears throat> यहाँ पर देख लीजिए, ये एक अमेरिकी वैज्ञानिक हैं, ठीक है, और इसमें से आपको कुछ ध्यान रखने वाली बात हो तो मैं आपको बताता चलूंगा, ठीक। बाकी आपको ध्यान रखना है कि इन्होंने रिवॉल्वर का आविष्कार किया था। आगे बढ़ेंगे, अमेरिकी वैज्ञानिक है, रिवॉल्वर का आविष्कार किया। अगला है क्वेश्चन, 1918 में किस वैज्ञानिक को एनर्जी क्वांटा की खोज के लिए भौतिकी के नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर है एनर्जी क्वांटा, यहाँ पर एनर्जी क्वांटा किसने खोज की थी? तो एनर्जी क्वांटा की खोज देखिए, पहला ऑप्शन है मैक्स कार्ल अर्नेस्ट लॉविंग लॉडविंग, ठीक है। नेक्स्ट है प्लैंक, आगे है वार्नर हाइजेनबर्ग, नेक्स्ट है जेम्स चैडविक और लुइस डे ब्रॉगली, ठीक है। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए जो एनर्जी क्वांटा है इसकी खोज जो है मैक्स कार्ल, इसको बोलेंगे अर्नस्ट लॉडिंग प्लैंक ने किया था, ठीक है। Max Carl Ernst Ludwig Planck ने इसकी खोज की थी, ठीक है। तो आपको पॉइंट बना के अपनी कॉपी पर लिख लेना है। तो यहाँ पर ठीक, तो बस एनर्जी क्वांटा को आपको ध्यान रखना है। एनर्जी क्वांटा खोज करने के लिए जो है भौतिकी को नोबेल पुरस्कार इनको दिया गया था 1918 में, ठीक। तो आपसे जो ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं खोज वाले, वो कहाँ से आते हैं? जो नोबेल पुरस्कार जिनको जिनको मिला हुआ है, ठीक है। तो जैसे इनको भी 1918 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, किसके लिए? एनर्जी क्वांटा की खोज के लिए, ठीक है। तो ये थे, इनका नाम क्या है? Max Carl Ernst Ludwig Planck, ठीक। तो बड़े बड़े नाम है थोड़ा सा, और ये जर्मनी के वैज्ञानिक, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इसमें क्या है कि अतिचालकता यानी कि सुपर कंडक्टिविटी की खोज किसने की थी? इसके लिए इनको जो है 1913 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। तो ये कौन है? तो पहला ऑप्शन है रॉबर्ट बुनसन, नेक्स्ट ऑप्शन है जो, John Johannes Diderik van der Waals, next option है हाइके कमेरलिंग और ओस, ठीक है, और नेक्स्ट लास्ट ऑप्शन है किरचॉफ, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए अतिचालकता यानी सुपर कंडक्टिविटी की खोज जो है उन्होंने किया था हाइके कामरलिंग ओंस ने, ठीक। तो आपको इसको ध्यान रखना है, पॉइंट बना के सभी चीजें लिखते चलिए, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, तो अतिचालकता की खोज जो है नीदरलैंड के वैज्ञानिक है हाइके कामरलिंग ओंस, इन्होंने 1911 में इसकी खोज की थी। इसके लिए 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। अतिचालकता होते क्या है, इसकी उपयोग जो है ट्रांसफार्मर, मोटर, विद्युत जनरेटर आदि में किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है और ये है 2019 सीजीएल में पूछा गया, सीजीएल टीयर 1 2019 में पूछा गया था। इसको देखते हैं, 1912 में परमाणु बैटरी का आविष्कार किसने किया था, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है आपके पास एलेसेंड्रो वोल्टा, नेक्स्ट है हेनरी मोजले, नेक्स्ट है बेंजामिन फ्रैंकलिन और नेक्स्ट ऑप्शन है लुइस पास्चर। तो किसने किया था? देखिए अगर यहाँ पर सिंपल सा होता बैटरी का आविष्कार किसने किया था तो वो थे एलेसेंड्रो वोल्टा, ठीक है। लेकिन है परमाणु बैटरी, तो परमाणु बैटरी का आविष्कार किसने किया है? यह है Henry Moseley. Option number B इसका करेक्ट होगा, हेनरी मोजले, ठीक। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, बैटरी आएगा तो एलेसेंड्रो वोल्टा और परमाणु बैटरी यानी कि एटॉमिक बैटरी आएगी तो हेनरी मोजले, तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे।
आगे बढ़ेंगे तो 1912 में परमाणु बैटरी का आविष्कार किसने किया था? हेनरी मोजले ने किया था। परमाणु बैटरी से बिजली उत्पन्न करने के लिए रेडियोधर्मी समस्थानिक के क्षय से उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। इस तकनीक में मोजले ने पहली बार बीटा सेल का प्रयोग किया था। बेंजामिन फ्रैंकलिन उन्नीस सौ चौरानवे सत्रह चौरानवे में पहली बार बैटरी शब्द का इस्तेमाल किया था। ठीक है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो बेंजामिन फ्रैंकलिन है, बेंजामिन फ्रैंकलिन बैटरी शब्द का सबसे पहले इस्तेमाल किसने किया था? तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। ठीक है, और रेबीज के टीके की खोज लुई पाश्चर ने की थी। ठीक है, बैटरी खोजा किसने था? ठीक है, बैटरी आ जाए सिंपल, तो वोल्टा ने खोजा था। बैटरी शब्द किसने पहले प्रयोग किया था? तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। और परमाणु बैटरी का आविष्कार हेनरी मोजले ने किया था। तो ये सभी पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे। और अगला है रेबीज के टीका, इसकी खोज लुई पाश्चर ने की थी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉन्टैक्ट लेंस का आविष्कार किसने किया था? ठीक है, तो देखिए पहला ऑप्शन है एनरिको फर्मी, नेक्स्ट है एडोल्फ गैस्टन यूजन और फिक, नेक्स्ट है सैनफोर्ड फ्लेमिंग, नेक्स्ट है बेनोइट और हॉर्निग्रोन। ठीक है, तो इसके आविष्कार जो है इसका किसने किया था? इसका जो है आविष्कार कॉन्टैक्ट लेंस का वो किया था इन्होंने एडोल्फ गैस्टन यूजन फिक ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा, एडोल्फ गैस्टन यूजन फिक। ठीक, तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, पॉइंट बना के लिखते चलिए। ये 2017 का क्वेश्चन है, सीएचएसएल में पूछा गया था। तो कॉन्टैक्ट लेंस जो है इसकी खोज 1888 में जर्मनी के वैज्ञानिक थे। ठीक है, जर्मनी वैज्ञानिक नेत्र विशेषज्ञ थे, इनका नाम है एडोल्फ गोस्टन यूजन फिक, इन्होंने किया था। ये थोड़ा बड़े बड़े नाम है। ठीक है, कॉन्टैक्ट लेंस एक पतला लेंस होता है, इसका प्रयोग चिकित्सीय उपकरण एवं स्पष्ट दृष्टि प्राप्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग सौंदर्य प्रशासन के रूप में भी किया जाता है, तो आप लोग इसका ध्यान रखें। ठीक, चश्मा वगैरह बनाने के लिए कॉन्टैक्ट लेंस का प्रयोग करते हैं। ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा कॉन्टैक्ट लेंस। इसकी खोज जो है एडोल्फ गेस्टन यूजन फिक ने किया था 1888 में। ठीक, आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किस वैज्ञानिक ने अति लघु रेडियो तरंगों का आविष्कार किया था? तो अति लघु रेडियो तरंग, ठीक है, पहला ऑप्शन है क्रिश्चियन हाइगेंस, नेक्स्ट है आइजैक न्यूटन, नेक्स्ट है जेसी बोस और नेक्स्ट है जे जे थॉम्सन। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो अति लघु अल्ट्रा शॉर्ट रेडियो वेव्स, अति लघु रेडियो तरंग, इसकी खोज जो है किसने की थी? तो ये थे भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस। इनका नाम क्या है? जगदीश चंद्र बोस। और इन्होंने क्रेस्कोग्राफ की भी खोज की थी जो पौधों की वृद्धि को मापता है। ठीक है, तो देख लेते हैं, तो इसका आविष्कार जो है अति लघु रेडियो तरंगों का आविष्कार भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस ने किया था। ठीक है, तो और इन्होंने जो है माइक्रोवेव के क्षेत्र में भी काम किया हुआ है। ठीक है, तो आप लोग इसको ध्यान रखें। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन, द्विफोकल द्विफोकसी लेंस यानी कि बाईफोकल लेंस का आविष्कार किसने किया था? पहला ऑप्शन है बेंजामिन फ्रैंकलिन, नेक्स्ट है एडमंड बेकरेल, नेक्स्ट है दिमित्री मेंडेलीव और नेक्स्ट है जोसेफ प्रीस्टले। तो इसका खोज जो है द्वि बाईफोकल लेंस, द्विफोकसी लेंस का आविष्कार किसने किया, आपको बताना है।
तो द्विफोकसी जो लेंस है इसकी खोज जो आपके बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा, बेंजामिन फ्रैंकलिन, द्विफोकसी लेंस, बाईफोकल लेंस का आविष्कार। देखेंगे इसमें तो आपका जो है द्विफोकसी लेंस का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था, ठीक है, इसको आपको ध्यान रखना है। द्विफोकसी लेंस का प्रयोग जरा दृष्टि दोष यानी कि प्रेस बायोपिया के निवारण में किया जाता है। जरा दृष्टि दोष वृद्धावस्था में होता है, जो प्रेस बायोपिया नामक बीमारी है वृद्धावस्था में होती है। इसके कारण जो है आंख की समंजन क्षमता जो है घट जाती है, समाप्त हो जाती है। इसके कारण व्यक्ति ना तो दूर की वस्तु और ना ही निकट की वस्तु देख पाता है। तो जब तो इसको बोलते हैं प्रेस बायोपिया। जब बुढ़ापे में व्यक्ति ना तो दूर की वस्तु देख पाए ना ही निकट की वस्तु देख पाए, यानी दोनों रोग हो जाते हैं, दूर और निकट दृष्टि, ठीक है, तब उसको बोलते हैं प्रेस बायोपिया, ठीक है। इसके लिए, इसके निवारण के लिए द्विफोकली लेंस का प्रयोग किया जाता है, तो आप लोग इसका ध्यान रखें। तो प्रेस बायोपिया या फिर जरा दृष्टि दोष के निवारण के लिए कौन सा लेंस होता है? बाईफोकल, ठीक है, बाईफोकल लेंस या द्विफोकसी लेंस का प्रयोग करते हैं। इसका आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। आपको इन सभी पॉइंट को अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, वीडियो गेम कंसोल का आविष्कार किसने किया था? पहला ऑप्शन है राल्फ एच बियर, नेक्स्ट है लास्लो बारो, नेक्स्ट है अल्फ्रेड बेनेट और नेक्स्ट है हैंस बर्गर। तो किसने किया था? देखिए वीडियो गेम में जो वीडियो गेम कंसोल है इसका आविष्कार राल्फ एच बियर ने किया था, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं, ठीक है, याद करना है। देखिए तो आप इसको याद रख सकते हैं कि हम बियर पी के वीडियो गेम खेलते हैं, ठीक है, बियर पी के वीडियो गेम खेलते हैं, तो आप इसको थोड़ा सा इस तरीके से याद कर सकते हैं, बियर पी के वीडियो गेम खेलते हैं। तो राल्फ एच बियर ने वीडियो गेम कंसोल का आविष्कार किया था, ठीक, वीडियो गेम कंसोल। आगे बढ़ेंगे, देखिए <clears throat> राल्फ एच बेयर ने वीडियो गेम की, की खोज की थी। अल्फ्रेड बिनेट जो है इन्होंने बिनेट साइमन टेस्ट, बुद्धि परीक्षण को बोलते हैं, इसकी खोज की थी, ठीक है। और हैंस बर्गर जो है इन्होंने इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राफ की खोज की थी, ईईजी। और लास्लो बीरो जो है इन्होंने बाल पॉइंट पेन का आविष्कार किया था, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बाल पॉइंट पेन का आविष्कार किसने किया था? बीरो ने, ठीक है, लास्लो बीरो ने किया था बाल पॉइंट पेन का आविष्कार, ठीक। तो इसको आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। Video game console Ralph H Baer ने। तो हम बियर पी के वीडियो गेम खेलते हैं, इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा याद रख सकते हैं हिंट बना करके, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किसे सोलह सौ तिरालीस में बैरोमीटर के आविष्कार का श्रेय दिया जाता है, ठीक है। तो देखिए पहला ऑप्शन है इवान गेस्टलिटा, गेस्ट गेलिस्टा, ठीक है, इवान गेलिस्टा और टॉरिसली। नेक्स्ट है क्रिश्चियन हाइगेंस, नेक्स्ट है जेम्स चैडविक और अर्नेस्ट ओ लॉरेंस। तो जो है बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया था? तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार आता ही रहता है, ठीक है। तो इसका आविष्कार जो है किसने किया था? टॉरिसोली ने किया था, ठीक, ऑप्शन नंबर ए, बैरोमीटर का आविष्कार टॉरिसोली ने किया था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, तो देखिए यहाँ पर बैरोमीटर के बारे में जान लेते हैं। बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब को मापने वाला यंत्र होता है, ठीक है। इसकी खोज सोलह में टॉरिसोली के द्वारा किया गया था, ठीक है। क्रिश्चियन हाइगेंस पेंडुलम घड़ी की खोज की थी। हाइगेंस जो है इन्होंने पेंडुलम घड़ी की खोज की थी, आपको ये पॉइंट भी याद रखना है। और प्रकाश का तरंग सिद्धांत भी इन्होंने दिया था। प्रकाश का जो तरंग सिद्धांत है आपने पढ़ते होंगे कि हाइगेंस का तरंग सिद्धांत, ठीक है, तो इन्होंने ही दिया था प्रकाश का तरंग सिद्धांत और पेंडुलम घड़ी हाइगेंस ने खोजा था, ठीक। उसके बाद न्यूट्रॉन की खोज आपको पता है 1932 में जेम्स जेम्स चैडविक ने किया था 1932 में। आपको सन भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि एसएससी के एग्जाम में स्टैटिक जीके कुछ मतलब अच्छे लेवल के पूछे जा रहे हैं, तो ये पूछा जा सकता है न्यूट्रॉन की खोज कब हुई थी, तो 1932 में हुई थी। किसने किया था? जेम्स चैडविक ने। चैडविक तो कई बार पूछ चुका है, ऑप्शन पूछेगा, ठीक है। 1934 में अर्नेस्ट लॉरेंस ने साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किया था, ठीक है। और यह जो है आवेशित कण जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन आदि को त्वरित करने वाला यंत्र, ठीक। तो आपको यहाँ पर जो भी पॉइंट है इन सभी पॉइंट को अच्छे से ध्यान रखें। टॉरिसोली जो है इनके द्वारा बैरोमीटर का आविष्कार किया गया था, ठीक है। और हाइगेंस जो है इन्होंने पेंडुलम घड़ी और प्रकाश का तरंग सिद्धांत दिया था, ठीक है। और जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको सॉल्व करें। बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया था? तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन हो गया, ठीक है, अभी आपको बिल्कुल बता ही दिया। ये सीएचएसएल में आया था, वो दूसरे एग्जाम में आया हुआ, ठीक है। तो कौन है? टॉरिसोली ने किया था। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबक का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया था? ठीक है, तो पहला ऑप्शन है विलियम स्ट्रूजन, नेक्स्ट है एनरिको फर्मी, नेक्स्ट है जे जे थॉम्सन और अर्नेस्ट रदरफोर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर जो है विद्युत चुंबक, विद्युत चुंबक का आविष्कार जो है ये किया था विलियम स्ट्रोजन ने, ठीक है, स्ट्रोजन, ऑप्शन नंबर ए इसका जो है करेक्ट होगा, विलियम स्ट्रोजन ने किया था। आप इसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देख लेंगे, ठीक है, <clears throat> विलियम स्ट्रोजन ने जो है, विलियम स्ट्रोजन ने विद्युत चुंबक को खोजा था। एनरिको फर्मी ने परमाणु भट्टी की खोज की थी, जे जे थॉम्सन इलेक्ट्रॉन और रदरफोर्ड ने परमाणु मॉडल दिया था, ठीक है। तो इन सभी पॉइंट को आप लोग अच्छे से ध्यान रखेंगे, सभी इसमें सभी इंपॉर्टेंट है। परमाणु भट्टी कई बार पूछा गया है, इलेक्ट्रॉन तो बार बार आता ही रहता है, परमाणु मॉडल भी आता है, ठीक है, और विद्युत चुंबक आपके सामने है विलियम स्ट्रोजन, ठीक है। तो इसमें से आपको लगभग सभी याद होंगे, केवल यही वाले में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, तो इसको भी ध्यान रखें, विलियम स्ट्रोजन, ठीक है, विद्युत चुंबक। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो यहाँ पर देखेंगे 1934 में किसने साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किया था। साइक्लोट्रॉन एक प्रकार का कण त्वरण है जिसमें आवेशित कण सर्पिल मार्ग से केंद्र से बाहर की ओर त्वरित हो जाते हैं, ठीक है। तो फिलहाल देखते हैं साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किसने किया था। पहला ऑप्शन है एनरिको फर्मी, नेक्स्ट है J J Thomson, next Ernest Rutherford और नेक्स्ट है अर्नेस्ट ओ लॉरेंस, ठीक है। तो जो साइक्लोट्रॉन है इसका आविष्कार किसने किया था, वो था अर्नेस्ट ओ लॉरेंस ने किया था, ठीक है। किसने किया था? अर्नेस्ट ओ लॉरेंस ने। देखेंगे यहाँ पर साइक्लोट्रॉन का एक, साइक्लोट्रॉन क्या होता है, एक प्रकार का कण त्वरक यानी पार्टिकल एसेलरेटर होता है, मतलब एसेलरेट मतलब तो बढ़ाना, ठीक है। 1934 में प्रोफेसर ई ओ लॉरेंस के द्वारा जो है बर्कले में जो है इस साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किया गया था, ठीक है। ई ओ लॉरेंस ने जो है साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किया था, इसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। और इनको जो है उन्नीस सौ उनतालीस में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था, किसके लिए? साइक्लोट्रॉन के आविष्कार के लिए, ठीक है। तो इन सभी पॉइंट को अच्छे से आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। और दोस्तों अगर आप इंग्लिश की क्लासेस चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ पर इंग्लिश की लगातार सभी क्लासेस दे रहा हूँ और सीजीएल के 2023 के क्वेश्चन पेपर भी आपको मैं सॉल्व करा रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग सभी वीडियोस को अच्छे से लगाते रहिए, अपनी तैयारी को बिल्कुल आगे बढ़ाते रहिए। और चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को जितना हो सके अपने ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, ठीक है। काफ़ी मेहनत लगती है इसको बनाने में, तो आप लोग थोड़ा सहयोग करें, ठीक है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और सभी वीडियोस लगाते रहिए। देखिए सीपीओ के सभी क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं, सीजीएल चल रहा है उसका करवा रहा हूँ, ठीक है। जैसे ही खत्म होगा फिर मैं दूसरा एग्जाम उठा लूँगा। तो इस तरह से आपके पूरे अपडेटेड बिल्कुल अभी तक के जितना भी अपडेटेड मटेरियल है इंग्लिश का वो सब मैं आपको दे रहा हूँ। तो बस आप लोग वीडियो बनाते रहिए, नोट्स तैयार करते रहिए, रिवाइज करते रहिए, ठीक है। आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की खोज किसने की थी? तो पहला ऑप्शन है एंड्रयू फिंच, नेक्स्ट है अल्बर्ट आइंस्टीन, नेक्स्ट है एच आर हर्ट्ज और नेक्स्ट है जेसी मैक्सवेल, ठीक है। तो देखिए फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की खोज जो की थी वो थे एंड्रयू फ्रेंच ने किया था। किसने किया था? एंड्रयू फिंच ने किया था। आगे देखेंगे, सॉरी यहाँ पर ये हर्ट्ज ने किया था, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव जो है इसकी खोज हर्ट्ज ने किया था, आपको थोड़ा सा इसमें करेक्ट कर लेना, हर्ट्ज, ठीक है। तो जो विद्युत चुंबकीय विकिरण से ऊर्जा अवशोषित करने के बाद इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करने की प्रक्रिया को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं, ठीक है। प्रकाश विद्युत प्रभाव है क्या? तो किसी पदार्थ द्वारा <clears throat> किसी विद्युत चुंबकीय विकिरण से ऊर्जा अवशोषित करने के बाद इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करने की प्रक्रिया, ठीक है। तो जो मतलब उसने विद्युत चुंबकीय विकिरण से ऊर्जा अवशोषित कर ली, उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करने की प्रक्रिया होती है उसी को बोलते हैं प्रकाश विद्युत प्रभाव। ये थोड़ा सा फिजिक्स, फिजिक्स के टर्म है, हो सकता ना समझ में आए तो आप बिल्कुल डायरेक्ट इनको याद करिए, ठीक है। तो इसकी खोज जो है एच आर हर्ट्ज ने किया था, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की खोज, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव <clears throat> की व्याख्या में विशेष योगदान देने के लिए अल्बर्ट आइंस्टीन को सन उन्नीस सौ इक्कीस में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। तो इन्होंने जो आइंस्टीन है इन्होंने इसमें योगदान दिया था, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव में भी इन्होंने योगदान दिया था, उसके लिए उन्नीस सौ इक्कीस में आइंस्टीन को उन्नीस सौ इक्कीस का नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। और सापेक्षता का सिद्धांत अभी आपको बताया था किसने दिया था, आइंस्टीन ने दिया था। तो ये सभी पॉइंट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, आप लोग इनको ध्यान रखें। आगे बढ़ेंगे, किसने जो है पेंडुलम घड़ी का आविष्कार किया था? पेंडुलम घड़ी, ठीक है, पेंडुलम क्लॉक का आविष्कार सोलह सौ छप्पन में किसने किया था? पहला ऑप्शन है एंटोन हार्डर, नेक्स्ट है गैलीलियो गैलीली, नेक्स्ट है जोहान्स केपलर और नेक्स्ट है क्रिश्चियन हाइगेंस, ठीक है। तो किसने किया था? देखिए पेंडुलम घड़ी का आविष्कार जो है क्रिश्चियन हाइगेंस ने किया था। किसने किया था? Christian Huygens. Option number D इसका करेक्ट होगा, ठीक। तो आप लोग थोड़ा ध्यान रखेंगे इसको, इस तरह से पेंडुलम घड़ी क्रिश्चियन ने बनाई थी, ठीक है। तो इस तरीके से भी ध्यान रख सकते हैं। तो क्रिश्चियन हाइगेंस, ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। तो इसमें जो है पेंडुलम घड़ी का आविष्कार सोलह सौ छप्पन में क्रिश्चियन हाइगेंस ने किया था। आगे बढ़ेंगे। फोनोग्राफ का आविष्कार किसने किया था? ठीक, फोनोग्राफ, पहला ऑप्शन है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल, नेक्स्ट है थॉमस एडिसन, नेक्स्ट है जगदीश चंद्र बोस और जॉर्ज ईस्टमैन, ठीक है। तो जो फोनोग्राफ है इसका आविष्कार आपके कौन से वैज्ञानिक, वही जाने माने वैज्ञानिक कौन इसमें होगा? थॉमस एडिसन, वही तो कहा जाने माने वैज्ञानिक है थॉमस एडिसन, ठीक है। थॉमस एडिसन ने किया था ग्रामोफोन का आविष्कार, ठीक है। सॉरी, फोनोग्राफ या ग्रामोफोन दोनों होते हैं, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देंगे, ठीक। तो ग्रामोफोन या फोनोग्राफ एक वैज्ञानिक उपकरण है, इसका जो है आविष्कार जो है किसने किया था? थॉमस एल्वा एडिसन ने अठारह सौ सतहत्तर में किया था, ठीक। तो ये फोनोग्राफ क्या होता है? एक ध्वनि उपकरण, ध्वनि उत्पन्न करने वाला उपकरण होता है, ठीक है। बाकी यहाँ पर लिखा है, आप लोग इसको पढ़ लेंगे। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जो आपका एलसीडी प्रोजेक्टर होता है इसकी खोज किसने की थी? एलसीडी प्रोजेक्टर, ठीक है। तो इसका आविष्कार देखिए, पहला ऑप्शन है जेन डोलगॉफ, नेक्स्ट है ब्रेडन ईच, नेक्स्ट है डगलस एंजलबर्ट और नेक्स्ट है फ्रेडरिको फैगिन, ठीक है, फेडरिको फैगिन। तो इसमें से आपको बताना है एलसीडी प्रोजेक्टर का आविष्कार किसने किया था। तो जो आपका एलसीडी प्रोजेक्टर है इसका आविष्कार जो है किसने किया, कौन करेगा? ब्रेडन ईच, डगलस एंजलबर्ट। तो जो है इसमें डॉलगॉफ ने किया था, ठीक है, जीन डॉलगॉफ, ये है जीन डॉलगॉफ वैज्ञानिक हैं। एलसीडी प्रोजेक्टर का आविष्कार जीन डॉलगॉफ ने किया था, ठीक, इसको आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देख लीजिए लिखा है एलसीडी प्रोजेक्टर जीन डॉलगॉफ ने, JavaScript programming language Brendan Eich ने किया था, कंप्यूटर माउस डगलस एंजलबर्ग और माइक्रो प्रोसेसर फ्रेडरिको फैगिन। तो इन लोगों को आपको ध्यान रखना है, ये सभी लोग इंपॉर्टेंट हैं, ये सभी इनके आविष्कार इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको देखेंगे, प्रेरण कुंडली, इंडक्शन कॉइल, ठीक है, जो इंडक्शन जो घर में होता है खाना वगैरह बनाने के लिए, ठीक है, उसमें कॉइल लगी होती है, उसका आविष्कार किसने किया था? तो पहला option Edwin Howard Armstrong, next है जॉन बार्बर, नेक्स्ट है एडविन बेयर्ड बडिंग, ठीक है, और नेक्स्ट है आपका निकोलस कॉलन, ठीक है। तो प्रेरण कुंडली का आविष्कार।
निकोलस कालन ने किया था। Nicholas Callan, option number D इसका करेक्ट होगा। प्रेरण कुंडली, इंडक्शन कॉइल जो है निकोलस कालन के द्वारा आविष्कार की गई थी, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे तो जो है यहाँ पर प्रेरण कुंडली कम वोल्टता वाले स्रोत से उच्च वोल्टता प्राप्त करने की एक युक्ति है। इसका आविष्कार अठारह सौ छत्तीस में निकोलन, निकोलस कालन के द्वारा की गई थी। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। गैस टरबाइन का आविष्कार किसने किया था? गैस टरबाइन, ठीक है, तो पहला ऑप्शन है एडविन हार्वर्ड आर्मस्ट्रांग, नेक्स्ट है जॉन बार्बर, नेक्स्ट है एडविन बेयर्ड बडिंग और नेक्स्ट है निकोलस कालन। ठीक है, तो फिर से वही ऑप्शन है आपके सामने। अब बताइए गैस टरबाइन का आविष्कार किसने किया था? तो भाई जो गैस टरबाइन है इसका आविष्कार जो करने वाले वैज्ञानिक हैं वो एक है बार्बर, ठीक है, बार्बर है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी, तो बार्बर, ठीक, तो जॉन बार्बर, गैस टरबाइन का आविष्कार जॉन बार्बर ने किया था। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। इस सीएचएसएल में पूछा गया क्वेश्चन है, सभी एग्जाम में पूछे गए हैं। गैस टरबाइन जिसे दहन टरबाइन भी कहते हैं, एक प्रकार का अतिरिक्त दहन इंजन है। इसका आविष्कार जॉन बार्बर ने किया था। ठीक है, तो आप उसको ध्यान रखेंगे। Edwin Harvard Armstrong FM radio के विकास के लिए जाने जाते हैं। निकोलस कालन एक पुजारी एवं दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर थे। इसको प्रेरण कुंडली पर अपने कार्य के लिए जाना जाता है। तो आपको केवल इतना ध्यान रखना है गैस टरबाइन की खोज किसने की थी, तो यह है जॉन बार्बर ने। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है बार कोड। ठीक है, बार कोड स्कैनर का आविष्कार कब हुआ था? ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट, बढ़िया क्वेश्चन है। ठीक है, बार कोड आप लोग यूज करते हैं, बताइए। तो बार कोड स्कैनर जो है इसकी खोज बहुत पहले हो चुकी थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में। ठीक है, इसकी खोज जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी। आगे बढ़ेंगे तो जो बार कोड है इसका जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में, आपको ध्यान रखना, खो देखते हैं स्कैनर व्यवसाय प्रयोग ज़्यादा बढ़ गया है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो उन्नीस सौ चौहत्तर में बार कोड का आविष्कार किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बहुरूप दर्शक जो कैलिडोस्कोप है इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? ठीक, बहुरूप दर्शक kaleidoscope, Johns Barber, Tim Berners Lee, Alan Blumlein और नेक्स्ट है डेविड ब्रेस ब्रीवस्टर। ठीक है, तो किसने किया था बहुरूप दर्शक कैलिडोस्कोप? तो भाई जो कैलिडोस्कोप है इसकी खोज जो है किसने किया था? ये थे कैलिडो, ठीक है, डेविड ब्रेविस्टर। कौन है? David Brewster, option number D, David Brewster होगा कैलिडोस्कोप के खोजकर्ता। ठीक है, तो इसको आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर देख लीजिए इन्होंने जो है कैलिडोस्कोप का खोज किसने किया था? डेविड ब्रेविस्टर। ठीक, तो बहुरूप दर्शक चाहे ना याद रखिए लेकिन कैलिडोस्कोप याद रखिए। ठीक है, और टिम बर्नर्स ली किस लिए जाने जाते हैं? इन्होंने डब्ल्यू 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 का आविष्कार किया था। मैं आपसे पूछता हूँ डब्ल्यू डब्लू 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 इसका फुल फॉर्म क्या होता है? चार डब्लू, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है आपको कमेंट करके बताना है, पूछा गया एग्जाम में, ठीक है। तो टिम बर्नर्स ली ने डब्लू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किया था। एलन ब्लूमलिन ने टेलीकम्युनिकेशन, साउंड रिकॉर्डिंग, टेलीविजन और रडार जैसे कई इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का आविष्कार किया था, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कैलिडोस्कोप किसने खोजा था? डेविड ब्रेविस्टर, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने मैजिक मार्कर। मैजिक मार्कर किसने खोजा था? Adolphe Sax, next Albert Bruce Sabin, Robin, ठीक है, नहीं, सैबिन है, ठीक है, हिंदी में पता नहीं सैबिन है कि रोबिन है, जो भी है। सिडनी रोस रोजनथल, ठीक है, सिडनी रोजनथल, और लास्ट ऑप्शन है हाइमन जॉर्ज रिकोवर, ठीक है। तो आपको बताना है मैजिक मार्कर की खोज किसने की थी। चार ऑप्शन आपके सामने है। तो भाई मैजिक मार्कर जो है इसकी खोज करने वाले कोई और नहीं थे, ये सिडनी, सिडनी रोजेनथल थे, ठीक है, Sidney Rosenthal. Option number C इसका करेक्ट होगा, सिडनी रोजेनथल। तो आपको इसको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, उससे पहले इसका आंसर जानते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। मैजिक मार्कर की खोज उन्नीस सौ तिरपन में सिडनी रोजेनथल ने की थी। एडोल्फ सैक्स जो है इन्होंने सैक्सोफोन का आविष्कार किया था, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। ये भी पूछा गया एग्जाम में सैक्सोफोन का आविष्कार किसने किया था, एडोल्फ सैक्स, ठीक, तो आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद अल्बर्ट ब्रूस सैबिन जो है इन्होंने पोलियो टीके का आविष्कार किया था। अल्बर्ट सैबिन, आपने नाम सुना होगा अल्बर्ट सैबिन, ये इनका पूरा नाम है अल्बर्ट ब्रूस सैबिन, तो आपने अल्बर्ट सैबिन याद किया होगा, ठीक है। तो जो पोलियो का टीका होता है मौखिक रूप से जो दिया जाता है उसका प्रयोग अल्बर्ट सैबिन ने किया था, ठीक, मतलब जो ड्रॉप दी जाती है उसको जो है अल्बर्ट सैबिन ने बनाया था, ठीक है। अगला है हाइमन जी रिकोवर, ठीक, को father of the nuclear navy के नाम से जानते हैं। Father of the nuclear navy किसे कहते हैं? तो वो है भाई हाइमन जी रिकोवर, इनको ध्यान रखेंगे थोड़ा सा। इन्होंने नेवल न्यूक्लियर प्रोपल्सन का विकास किया था, ठीक है। तो फादर ऑफ न्यूक्लियर नेवी, देखिए एसएससी जो है इस तरह क्वेश्चन पूछने में मास्टर है, ठीक है, इस तरह क्वेश्चन बार बार पूछती रहती है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। फादर ऑफ न्यूक्लियर नेवी किसे कहते हैं? तो वो है हाइमन जी रिकोवर, ठीक, तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, चलो भाई घूमता दरवाजा, घूमते दरवाजे का आविष्कार किसने किया था? एक से एक बढ़ के एक, एक से बढ़ के एक क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। तो घूमता दरवाजा जो है, देखिए मैं तो इसको भाई एक तरीके से याद रखता हूँ, आप लोगों को बता दूंगा, ठीक, तो आप लोग इसको भी ध्यान रख सकते हैं। पहला ऑप्शन लूसियन बीडी, नेक्स्ट है जॉन वेन, नेक्स्ट है थियोफिलस वैन कैनल, नेक्स्ट है लुइस उर्री, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए जो घूमता दरवाजा है।
देखो मैंने, मेरा जो कुत्ता का घर है उसके घूमते दरवाजा लगाया हुआ है, ठीक है। तो कैनल, ठीक है, आपको ध्यान रखना कैनल, कैनल मतलब क्या होता है, कुत्ते का घर होता है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी खूब पूछा जाता है, ठीक है। तो कैनल स्पेलिंग थोड़ा सा अलग है, ठीक है, लेकिन कैनल याद रख सकते हैं, ठीक है। तो कैनल कुत्ते का जो घर होता है, डॉग हाउस फॉर डॉग, उसको कैनल कहा जाता है, ठीक है। तो आप इससे याद रख सकते हैं कि मैंने अपने कैनल में घूमता दरवाजा लगाया है, रिवॉल्विंग डोर। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे तो जो थियो फिलिप वान कैनल हैं, इन्होंने, ये अमेरिकी वैज्ञानिक हैं और उन्होंने घूमने वाले दरवाजे का आविष्कार किया था, ठीक है। रिवॉल्विंग डोर कंपनी की स्थापना इन्होंने की थी। तो आपको कंपनी वंपनी नहीं याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, छत का पंखा, चलिए भाई छत के पंखे का आविष्कार किसने किया था? तो लो, लोएट ग्रॉफ कॉपमैन, नेक्स्ट है बार्टोलोमियो क्रिस्टोफोरी, ठीक है, और Leonardo da Vinci, Philip Diehl, ठीक है। तो किसने किया था जो छत का पंखा है आपका, इसका आविष्कार डिहल साहब ने किया था। किसने किया था? डिहल साहब ने, ठीक है। तो डिहल, तो डिहल से आप दिल्ली याद रख सकते हो, ठीक है। छत पर, छत का पंखा मैं दिल्ली से लाया, दिल्ली मतलब डिहल, ठीक है। तो फिलिप डिहल, इसको थोड़ा सा इस तरीके से याद रखेंगे। फिलिप डिहल ने छत के पंखे का आविष्कार किया था, सीलिंग फैन। आगे बढ़ेंगे, ठीक। तो इसमें देखेंगे छत के पंखे का आविष्कार फिलिप डिहल ने किया था। आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि बिजली की कुर्सी, ठीक है, बिजली की जो कुर्सी है इलेक्ट्रिक चेयर, ठीक, बिजली वाली कुर्सी, इसका आविष्कार किसने किया था? तो आपके पास पहला ऑप्शन है अल्फ्रेड पी साउथविक, नेक्स्ट है इसाक आइजैक सिंगर, नेक्स्ट है मुरासाकी शिकिबू, ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन है हनाओका सीयू सीसू, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है बिजली की कुर्सी इलेक्ट्रिक चेयर का आविष्कार, सीएचएसएल 2017 क्वेश्चन है भाई। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, अल्फ्रेड पी साउथविक ने इसकी खोज की थी, बिजली की कुर्सी, ठीक है, इलेक्ट्रिक चेयर। देखेंगे बिजली की कुर्सी का आविष्कार अल्फ्रेड पी साउथविक ने किया था, ठीक है, मृत्युदंड की सजा देने के माध्यम के रूप में, ठीक। तो इसकी खोज जो है मृत्युदंड की सजा देने के लिए की गई थी, मतलब करंट लगा दो, ठीक है, बैठा दो आदमी को, आदमी तुरंत, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखना कि यह है साउथविक, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है डाक मीटर, पोस्टेज मीटर का आविष्कार किसने किया था? पहला ऑप्शन है फ्योदोर पिरोत्स्की, नेक्स्ट है आर्थर पिटनी, नेक्स्ट है फ्रिट्ज पेफ्ल्यूमर, ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन है स्टीफन पेरी। तो इसका आविष्कार किसने किया? देखिए डाक मीटर जो है।
डाक मीटर का आविष्कार आर्थर पिटनी ने किया था। किसने किया था? Arthur Pitney. Option number B correct होगा, ठीक है। तो डाक मीटर आर्थर पिटनी, ठीक है। तो आप ध्यान रख सकते हैं, जैसे आप लोग डाक गए होंगे जब कोई चीज़ पोस्ट करने के लिए, वहां पर देखो बहुत तेज से मोहर लगाते हैं, ठीक, पीट करके, पिटनी, ठीक है। उसमें एक मोटा सा, अब कैसे बताएं यहाँ से, ठीक है, उसमें लिए रहते हैं जो मतलब जिससे स्टैंप लगाया जाता है, ठीक है। तो स्टैंप उनका लोहे का होता है, तो ऐसे कस के ठोक करके लगाते हैं उसको, तो आप उससे याद रख सकते हैं पिटनी, ठीक है। तो आर्थर पिटनी डाक मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो जो आर्थर पिटनी है अमेरिकन वैज्ञानिक हैं, आविष्कारक थे। इन्होंने डाक मीटर, इनको जो है डाक मीटर के पिता कहा जाता है। डाक मीटर का पिता कौन है? आर्थर पिटनी, ठीक। लिफाफे और पार्सल पर पोस्टेज को छापने के लिए लाखों व्यवसायों द्वारा पोस्टेज मीटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो जो पोस्टेज मीटर है इसका जो है छापने के लिए किया जाता है, ठीक। तो यहाँ सब आप लोग ध्यान रख सकते हैं इनको। बाकी दुनिया के प्रथम डाक मीटर के लिए स्टैमफोर्ड कनेक्टिकट में एक पेटेंट आवेदन दायर। तो आपको केवल इतना ध्यान रखना है कि आर्थर पिटनी ने जो है इनको डाक मीटर का पिता कहा जाता है, ठीक है, और इन्होंने डाक मीटर का आविष्कार किया था। आगे बढ़ेंगे, सिस्मोमीटर। सिस्मोमीटर का आविष्कार किसने किया था? पहला ऑप्शन अलेक्जेंडर पार्क्स, नेक्स्ट है लुइगी पाल्मिरी, नेक्स्ट है अलेक्सी पाजिटनोव, नेक्स्ट है रैंसम एली ओल्ड्स, ठीक है। तो सिस्मोमीटर का आविष्कार किसने किया था? तो ऐसा काम करने वाले वैज्ञानिक हैं भाई लुइगी पल्मिरी, ठीक, इनका नाम है Luigi Palmieri. Option number B जो है इसका करेक्ट होगा, लुइगी पल्मिरी। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन, उससे पहले सोल्यूशन देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे लुइगी पल्मरी, ठीक है, भौतिक विज्ञानी हैं, इन्होंने भूकंप मापी यंत्र, ठीक, इसका प्रयोग खोज की थी, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे। बाकी अलेक्जेंडर पार्केस, इन्होंने प्लास्टिक का आविष्कार किया था, ठीक। तो आपसे पूछा जा सकता है प्लास्टिक का आविष्कार किसने किया था, तो अलेक्जेंडर पार्केस, ठीक, इसको ध्यान रखेंगे। और जो एलेक्सी पाइजितनोव है, ये एक वीडियो गेम डिजाइनर हैं, इन्होंने टेट्रिस नामक गेम डिजाइन किया था। तो यह आपके लिए जरूरी नहीं है, बस आपको प्लास्टिक आविष्कार अलेक्जेंडर पार्केस ने किया था। और जो भूकंप मापी है इसका आविष्कार किसने किया था, और लुइगी पल्मिरी ने किया था, ठीक, इसको बोलते हैं सिस्मोमीटर, ठीक। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट एक्सरे का आविष्कार किसने किया था, ठीक है, एक्सरे तो आसान क्वेश्चन है, William Roentgen, William Lee, X Rollswick और आई थॉम्पसन। तो किसने किया था? ये है विलियम रॉन्टजन। एक्सरे का आविष्कार रॉन्टजन ने किया था। सभी क्वेश्चन सीएचएसएल 2017 में ज़्यादा क्वेश्चन इस तरह से पूछे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे एक्सरे का आविष्कार विलियम रॉन्टजन ने किया था और एक्सरे जो होता है इसकी तरंग दैर्ध्य दस की पावर माइनस दस से दस की पावर माइनस आठ मीटर तक होता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो वही है, ठीक, उसी तरीके से ये 2021 में पूछा गया है और ये वाला 2017 में आया हुआ था, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है लान मोवर, लान मोवर का आविष्कार किसने किया था, ठीक है। तो पहला option Edwin Harvard Armstrong, next है जॉन बार्बर, नेक्स्ट है एडविन बेयर्ड बडिंग और नेक्स्ट है निकोलस कालन, ठीक है। देखिए लान मोवर होता है एक लान, लान इसमें लगा हुआ, ठीक, लान मतलब पार्क वैसा, पार्क जैसा कुछ, ठीक है। तो लान का मतलब लान मूवर, ठीक है। तो लान में मूव करने वाला एक प्रकार की कैंची, ठीक है, तो जिससे घास वगैरह काटी जाती है उसको बोलते हैं, ठीक। तो यहाँ पर जो है मैंने इसको ध्यान रखना है कि मैं लान व्यूअर से बेयर्ड काटता हूँ अपनी, ठीक है, लान मूवर, लान मूवर से अपनी बेयर्ड काटता हूँ, बेयर्ड मतलब दाढ़ी, ठीक है। तो यहाँ पर बेयर्ड, एडविन बेयर्ड बडिंग, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा, ठीक। तो लान मूवर से क्या करते हो, बेयर्ड काटते हैं, ठीक है, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखेंगे तो लान मूवर का आविष्कार एडविन बेयर्ड बडिंग ने किया था। लान मूवर एक मशीन है जो एक से अधिक घूमने वाले ब्लेड्स की सहायता से घास को एक निश्चित ऊंचाई तक, जो कि प्रयोक्ता द्वारा निश्चित किया जाता है, काटने का काम में लाई जाती है, ठीक। तो ऊंचाई पर जो घास वगैरह होती है उसको काटने में प्रयोग में लाई जाती है। आगे बढ़ेंगे, इलेक्ट्रिक ट्रॉम, इलेक्ट्रिक ट्रॉम का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? पहला ऑप्शन है फ्योडोर पिरोत्स्की, नेक्स्ट है आर्थर पिटनी, नेक्स्ट है फ्रिट्ज परफ्यूमर और नेक्स्ट है स्टीफन फेरी, ठीक। तो आपको बताना है इलेक्ट्रिक ट्रॉम का आविष्कार किसने किया है। तो ये थे भाई फ्योडोर पिरोत्स्की, ठीक है। कौन है? फ्योडोर पिरोत्स्की है इलेक्ट्रिक ट्राम का आविष्कार। आर्थर पिटनी याद है, ठीक, पीटने वाले पिटनी, डाक डाक विभाग से संबंधित, ठीक है। अगला देखेंगे तो यहाँ पर <clears throat> इलेक्ट्रिक ट्राम का आविष्कार फ्योदोर पिरोत्स्की ने किया था, एक रशियन इंजीनियर है, ठीक है। भारत में ट्राम रेल सेवा पहली बार कोलकाता में अंग्रेजों द्वारा 19वीं सदी में स्थापित की गई थी, इसको भी थोड़ा ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, post it note, post it note का आविष्कार किसने किया था, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है विलियम फ्रीज ग्रीन ग्रीन और नेक्स्ट है आर्थर फेराय, नेक्स्ट है गोर्डन गोल्ड, ठीक है, और नेक्स्ट है ओटो वॉन गेरिक, ठीक। तो यहाँ पर आपको बताना है पोस्ट इट नोट का आविष्कार। तो इसके जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा पोस्ट इट नोट, ठीक है। इनको खोज करता थे आर्थर फ्राई, ठीक है, Arthur Fry, option number B correct होगा, आर्थर फ्राई। इन्होंने पोस्ट इट नोट का आविष्कार किया था, ठीक है। आगे देखते हैं, तो जो है पोस्ट इट नोट का आविष्कार आर्थर फ्राई ने किया था। और पोस्ट इट नोट जो होता है, होता क्या है, ये कागज के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं जिनके पिछले मतलब चिपकाने वाला पदार्थ लगा होता है, ठीक है, जो किसी कागज या नोट को किसी दूसरे पेपर में जोड़ने का काम करता है। एक प्रकार का टाइप होता है, ठीक है, पोस्ट इट नोट एक प्रकार का टाइप होता है, उसकी खोज जो है आर्थर फ्राई ने की थी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए असेंबली लाइन, ठीक है, असेंबली लाइन का आविष्कार किसने किया था? तो पहला ऑप्शन अलेक्जेंडर पार्क्स, नेक्स्ट है लुइगी पालमिरी, नेक्स्ट है अलेक्सी पैजितनोव, नेक्स्ट है रैंसम इली ओट्स, ठीक है। चलिए बताइए असेंबली लाइन का आविष्कार किसने किया था, ठीक है। तो मैं इसको कैसे याद रखता हूँ, देखिए असेंबली लाइन में खड़े होकर रैंसम मांग रहा है, फिर रैंसम मतलब होता है फिरौती, ठीक है। तो असेंबली की लाइन में खड़े होकर फिरौती मांग रहा है, रैंसम मांग रहा है, ठीक है। तो option number D ransom, ransom Ely Olds, ठीक है। तो असेंबली लाइन में खड़े होकर रैंसम मांग रहे हैं, रैंसम मतलब होता है फिरौती मांगना, ठीक है। तो इसको आप लोग इस तरह से ध्यान रख सकते हैं। आगे बढ़ेंगे तो रैंसम एली ओल्ड्स जो है अमेरिकी मोटर वाहन उद्योग के क्षेत्र में अग्रणी थे, इन्होंने अपनी पहली स्टीम कार, ठीक। तो आपको उतना ध्यान रखें, ज़्यादा इनके बारे में जानने वगैरह की जरूरत है नहीं आपको, ठीक है, ना कुछ पढ़ने की जरूरत है, बस आपको ध्यान रखना है। थ्री डी प्रिंटर का आविष्कार किसने किया था? पहला ऑप्शन है निक होलोन्याक, नेक्स्ट है एलियास होवे, नेक्स्ट है चक हल और नेक्स्ट है क्रिश्चियन हाइगेंस, ठीक है। तो जो थ्री डी प्रिंटर है इसका आविष्कार जो करने वाले हैं वो थे चक हल, ठीक। किसने किया था? चक हल ने। थ्री डी प्रिंटर का आविष्कार चक हल ने किया था, ठीक। आगे बढ़ेंगे और भाई आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना, ठीक है। थ्री डी प्रिंटर का आविष्कार चक हल ने किया था। आगे देखते हैं डिशवाशर, तो डिशवाशर का आविष्कार किसने किया था? तो पहला ऑप्शन इसमें विंट सर्फ, नेक्स्ट है डेविड चौम, नेक्स्ट है जॉर्ज क्लाड, नेक्स्ट है जोसेफ कोचरेन, ठीक है। तो डिशवाशर, तो भाई जो आपका डिशवाशर है इसका आविष्कार किसने किया था? ये है जोसेफिन कोच कोचरेन, ठीक है, जोसेफिन कोचरेन होंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट होगा, जोसेफिन कोचरेन डिशवाशर का आविष्कार, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो इसमें जो है आप ध्यान रखेंगे डिशवाशर का आविष्कार अठारह सौ सतासी में जोसेफिन कोचरेन के द्वारा किया गया था। डिशवाशर का प्रयोग बर्तन की धुलाई में किया जाता है, ठीक है। डिशवाशर में एक प्रोग्राम के तहत लोडिंग और स्विचिंग होता है जो बिजली से चलता है। तो बर्तन की सफाई करने के लिए एक बिजली का उपकरण होता है, ठीक है। इसकी खोज जो है जोसेफिन कोचरेन के द्वारा की गई थी, ठीक। तो दोबारा पूछा गया है सी एच एस एल दो हज़ार सत्रह में, ठीक है। इसके पहले जो है सी एच एस एल में भी ये भी आया था, ठीक। तो कई बार पूछे गए हैं सभी क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका एरोसोल का आविष्कार, एरोसोल कैन का आविष्कार किसने किया था? एरोसोल कैन, ठीक है। पहला ऑप्शन है एरिक रोथिम, नेक्स्ट है एरिक मैथ्यू, नेक्स्ट है एरिक टिम और फोर्थ ऑप्शन है एरिक फ्लायर। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा कौन सा होगा? <clears throat> इसमें होगा देखिए एरोसोल कैन का जो है इसको बनाया था एरिक, तो सब में आएगा, ठीक है, Eric Tim Matthew Rothim, Eric Rothim, ठीक है, इनका होगा करेक्ट नाम एरिक रोथिम।
एरोसोल कैन का आविष्कार किसने किया था? एरिक रोथिम ने किया था, ठीक। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तो यहाँ पर बस इतना ही ध्यान रखिए। आगे बढ़ेंगे, नियॉन लैंप, ठीक, नियॉन लैंप का आविष्कार किसने किया था? देखिए पहला ऑप्शन है Vint Cerf, next है डेविड चौम, नेक्स्ट है जॉर्ज क्लाउड और नेक्स्ट है जोसेफ कोचरेन, ठीक है। तो नियॉन लैंप सभी सी एच एस एल 2017 में पूछे गए क्वेश्चन है। लियोन लैंप, ठीक है, तो नियॉन लैंप जो है आपका इसकी, इसका आविष्कार जो है करने वाले थे। देखिए मैं क्लाउड में जब भी जाता हूँ नियॉन लैंप लेकर के जाता हूँ, ठीक। क्लाउड मतलब कोहरा मान लीजिए, बादल, ठीक है, क्लाउड, ठीक। तो आप इसको याद रख सकते हैं जॉर्ज क्लाउड, ठीक है, जॉर्ज क्लाउड। तो मैं जब भी क्लाउड में जाता हूँ नियॉन लैंप लेकर के जाता हूँ। क्लाउड अलग होता है, स्पेलिंग से मत, मतलब नहीं, थोड़ा सा उससे मिलता जुलता है, ठीक। Cloud, C L O U D, cloud मतलब बादल, ठीक है। तो मैं क्लाउड में जब भी जाता हूँ नियॉन लैंप लेके जाता हूँ ताकि उजाला रहे वहाँ पर, ठीक है। तो जॉर्ज क्लाउड। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तो ये तो बता ही दिया, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, यूनिवर्सल मानक समय, यूनिवर्सल स्टैंडर्ड टाइम का आविष्कार किसने किया था? एनरिको फर्मी ने, एडोल्फ गैस्टन यूजन फिक ने, सैंडफोर्ड फ्लेमिंग ने और बेनोइट फोर्नीरोन ने। तो इसमें से किसने किया था? तो भाई ये कारनामा करने वाले वैज्ञानिक हैं फ्लेमिंग साहब, सैंडफोर्ड फ्लेमिंग, फ्लेमिंग, ठीक है। यूनिवर्सल मानक समय यानी यूनिवर्सल स्टैंडर्ड टाइम किसने? सैंडफोर्ड फ्लेमिंग ने किया था इसका आविष्कार। देखेंगे यहाँ पर, तो यूनिवर्सल मानक समय का आविष्कार सैंडफोर्ड फ्लेमिंग ने किया था, ठीक। ये जो है ब्रिटिश एक इंजीनियर थे, आविष्कारक थे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं जानना है, आगे बढ़ेंगे। इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी, ठीक है, इसका आविष्कार किसने किया था? विंट सर्फ, डेविड चौम, कॉम या चौम जो भी है, ठीक है, जॉर्जेस क्लाड और जोसेफ कोचरेन, ठीक है। तो जो इंटरनेट प्रोटोकॉल है आपके जो है कंप्यूटर के लिए भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, आपके कंप्यूटर में भी आता है, ठीक है। और इंटरनेट पे क्या किया जाता है, कहते हैं ना सर्फ कर, सर्फिंग, ठीक है, सर्फिंग, उससे याद रखेंगे विंट सर्फ, ठीक है। Option number A, option number A, internet protocol का आविष्कार विंट सर्फ ने किया था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, तो भाई जो है विंट सर्फ अमेरिकी इंटरनेट में अग्रणी हैं, इन्होंने इंटरनेट प्रोटोकॉल का जो है आविष्कार किया था और बस इसमें इतना ही है। और ये है हमारा आज लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40, ठीक है, 40 का 41 हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है 41, ठीक। तो भाई अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। और अभी मैं इसका सेकंड पार्ट भी आपको देने वाला हूँ, ठीक है, जो आविष्कार वाला है इसका सेकंड पार्ट भी आएगा, अभी पूरे क्वेश्चन नहीं हो पाए इसमें, ठीक है। तो परमाणु रिएक्टर का आविष्कार किसने किया था, ठीक। तो चाहो तो आप लोग इसका आंसर कमेंट में करो। चलो अच्छा बता देते तो एनरिको फर्मी, ठीक है, इसका आविष्कार जो है एनरिको फर्मी ने किया था, ठीक है, परमाणु रिएक्टर। तो ये था आज का लास्ट क्वेश्चन, और ये देख सकते हैं आप परमाणु भट्टी के बारे में यहाँ पर पूरा पढ़ लीजिए, ठीक है।